नमस्कार, Mumy Yummy Kitchen Food में आपका स्वागत है। और आप कैसे हो? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। और जय माता दी। navratri शुरू है तो navratri में जो खाना खाते हैं, तो मैं सब्जी बनाने जा रही हूँ मखाने का। और मखाने के जो नमक, सेंधा नमक खाते हैं उनके लिए मैं बना के दिखाती हूँ आपको कि कैसे खाते हैं। जो नहीं खाते हैं वो नमक स्किप करते हैं। तो मैं मखाने की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ और बिल्कुल लाइट सब्जी। तो चलिए मैं बनाती हूँ और कैसे बनाती हूँ वो देखिए। navratri स्पेशल सब्जी है। और जो नमक खाते हैं वो सेंधा नमक डालें, जो नहीं खाते हैं वो प्लीज़ स्किप कर दें। ये ना बोले कि हाँ हमने व्रत को वो कर दिया navratri में नमक दिखा करके। तो हम तो आगे पीछे का व्रत रखे तो हम बीच में ऐसे ही सब्जी बनाते हैं। तो चलिए मैं बना के दिखाती हूँ आपको। तो मखाना भूनने के लिए मैं घी डाल रही हूँ, करीब दो चम्मच घी है, अंदाज से ले ली हूँ लेकिन दो चम्मच है। तो घी हो गया गरम। अब इसके अंदर मखाने, अब इसे भूनूंगी आराम आराम से। बहुत हल्का है, आराम आराम से भुन जाएगा, भूनने में कोई दिक्कत नहीं है। और इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी होगी और पौष्टिक होगी। कमर दर्द के लिए बहुत ही अच्छा मखाना होता है, तो बहुत ही अच्छा रहेगा इसका सब्ज़ी। प्रोटीन से भरा हुआ है मखाना, इसमें बहुत सारा प्रोटीन है। और जिसे कमर में दर्द होता है वो इसे दूध में भी डाल के खाते हैं। भून लेते हैं घी में और एक डब्बा में करके रख लेते हैं। और दूध गर्म किए, उसमें चार पांच दाना डालें, जितना दो चम्मच तीन चम्मच जितना खाना है उतना डाल के और उसे फिर खा लेते हैं। दूध में जाते गल जाता है, बिल्कुल सॉफ्ट जैसा हो जाता है। बस थोड़ा और भुनेगा, भुन गया है करीब करीब। और इसका भुना हुआ पता कब लगता है, जब अभी भुनेगा, टूट जाता है ना फटफट सी, तो पता लग जाता है ये अभी और भुनेगी। गैस कम कर ली हूँ क्योंकि कढ़ाई के तला जब हल्का हो तो गैस कम कर लेते हैं, और तला अगर भारी हो कढ़ाई के तो फिर तेज कर लेते हैं। तो इसका तला हल्का है तो मैं कर ली हूँ कम, और जल न जाए इसलिए कंटिन्यू चलाते रहना है। थोड़ा और भुनाएगा। तो ये देखिए भुन गया है, आवाज़ हो रही है इसमें, भुन गया अच्छी तरह से। अब इसे मैं निकाल लेती हूँ मखाने को। ये देखिए अब फिर गैस जला लिया, कम कर लेती हूँ गैस, और इसके अंदर घी डालती हूँ। तो ये तेल की जगह पे आप घी घी यूज कर लीजिए। और इसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्च, छोटी इलायची, आप जीरा डाल सकते हैं, मैं जीरा नहीं डाली हूँ। और उसके बाद ये अदरक और हरी मिर्च, अब इसे भून लेना है अच्छी तरह से। और थोड़ी सी धनिया पत्ता, ये अच्छे तरह से भून लेना है। और अदरक हरी मिर्च के कच्चा कच्चा फ्लेवर इसके अंदर बहुत ही टेस्टी लगेगा। और स्वाद अनुसार नमक, सेंधा नमक है, जो नमक नमक नहीं खाना चाहे वो स्किप कर दें। तो व्रत के लिए जो बनाए वो नमक ना डालें, और जो सेंधा खाते होंगे वो डाल सकते हैं। और हम तो ऐसे बस रेगुलर खाना के लिए बना रहे हैं कि नौ दिन के बीच में पहला और आखिरी व्रत रखे हैं, और बीच के जो खाना होता है इसके लिए। अब इसके अंदर मैं दही डालूंगी, आधी किलो दही है, आप मखाना के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी टेस्ट आएगी। दही फटे ना, इसके लिए इसको मिला लेते हैं। और इसके अंदर अब मखाने, तो देखिए मखाने की सब्जी रेडी हो गया। थोड़ा सा और पकेगा बस, टाइम भी नहीं लगा और बहुत टेस्टी। अब रोटी से खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। पूड़ी से खाइए, जैसे खाना है खाइए। और व्रत में ऐसे भी खा सकते हैं। और जो व्रत में दही नहीं खाते हैं वो वो भी ना बनाएं। बहुत लोग व्रत में दही नहीं खाते हैं, लेकिन हम खाते हैं दही।
तो लीजिए मखाना की सब्जी बनके तैयार है। अगर आपको अच्छा लगे तो Mumy Yummy Kitchen Food को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।